सो well well, और जिनके रिसेंटली में ही यार अभी ruk jana nahi yojna के रिजल्ट्स आए हैं। अब रिजल्ट आने के बाद में बहुत सारे बच्चों को यह नहीं पता होता है कि भाई जो हमारी मार्कशीट है वो कहां से मिलेगी, कब तक के मिलेगी और कौन सा वो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो आपको मार्कशीट लेते वक्त जमा करना पड़ सकता है। बहुत सारी चीजें हैं जो आपको ruk jana nahi yojna के बारे में शायद उतने डिटेल, डिटेल में नहीं पता हो इसकी मार्कशीट से रिलेटेड। तो आज का जो वीडियो है आपके हर एक डाउट को क्लियर कर देगा आप अगर पास हो चुके हो तो। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, एंड अगर चैनल पे नए हो तो साथ में आप लोगों को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है ऐसी एमपी बोर्ड से जुड़ी हर एक खबर पाने के लिए। साथ में Telegram Group का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां जाके आप हमें Telegram Group में भी ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं तुम्हें बता दूं कि यार इसकी जो मार्कशीट है उसको ओरिजिनल वाली मार्कशीट आने के लिए तकरीबन आपका वन मंथ का समय लग जाएगा। जब से आपका रिजल्ट आया है तब से वन मंथ का समय आप काउंट करके रख लेना, वन मंथ आपको लग जाएगा। वन मंथ के बाद में ही आपको इसकी ओरिजिनल मार्कशीट देखने को मिलेगी। सेकेंड नंबर का क्वेश्चन कहां से मिलेगी, तो भाई आपकी एमपीबीएससी की जो ओरिजिनल मार्कशीट होती है वो मिल जाती है आपको आपके स्कूलों के द्वारा। बट यहाँ पे राज्य ओपन स्टेट की जो आपकी परीक्षाएं होती हैं वो एमपीएसओएस और ये जो परीक्षाएं होती हैं इनकी जो मार्कशीट होती है वो आपको मिलती है जिले से। जिले से कहां से, जहां से आप लोग परीक्षा दिए हो, जिस सेंटर में आप लोगों ने परीक्षा दिए हो वहीं पे वन मंथ के बाद में कोई अगर मार्कशीट आती भी है तो मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा, आप जाके वहां से ले सकते हो, आपको वहीं से लेना पड़ेगा। थर्ड नंबर का पॉइंट कि कौन सा डॉक्यूमेंट वो जमा करना पड़ेगा, तो मैं तुम्हें बता दूं कि जब भी आप मार्कशीट लेने जाओ आपको एक आधार कार्ड की फोटोकॉपी लगेगी, प्लस आपकी जो टेंथ या ट्वेल्थ में आप एमपीबीएससी मतलब एमपी बोर्ड में जो फेल हो चुके थे उसकी जो मार्कशीट थी, फेल वाली मार्कशीट जो ओरिजिनल वाली है आपको जो स्कूलों से मिलेगी फेल वाली, वो मार्कशीट आपको लेके जानी है और वो मार्कशीट आपको सेंटर में जमा करनी पड़ेगी, तभी जाके आपको ruk jana nahi yojna की ओरिजिनल वाली मार्कशीट जो है यहाँ पे दी जाएगी। ये तीन पॉइंट है जो आपको याद रखने हैं और ये तीनों ही पॉइंट इंपॉर्टेंट है। चौथा और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आप लोगों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप एडमिशंस करवाने के लिए अभी जो राज्य ओपन के एमपीएसओएस की जो रिजल्ट वाली, अ, मार्कशीट आपको दी जा रही है, जब आप रिजल्ट निकालते हो तो आपको एक पीडीएफ मिल रहा है, उसकी फोटोकॉपी के तहत भी आप अपना जो है यहाँ पे एडमिशंस करवा सकते हैं। जब आपकी पक्की मतलब कि ओरिजिनल कॉपी, अ, जो है मिल जाएगी मार्कशीट की, उस कॉपी को फिर आप जो है जमा कर सकते हो। बट अभी आप पास की ये वाला रिजल्ट डाउनलोड करके भी दिखा दोगे तो आपका काम बन जाएगा। फा-, फाइव पॉइंट, जो वो की ब-, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आप जब भी मार्कशीट लेने के लिए जाओ तो मार्कशीट में आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि जिस स्कूल में आप लोगों ने एग्जाम दिए थे, जिस स्कूल ने इस मार्कशीट को इशू किया है, उस स्कूल के जो प्रिंसिपल हैं उन प्रिंसिपल के सिग्नेचर विथ स्टैंप उस मार्कशीट में है या नहीं। करेक्शन का भी आपको देख लेना है कि आपका नाम वाम कुछ गलत तो नहीं है, बाकी सब एवरीथिंग इज ओके, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को मार्कशीट से जुड़ी बहुत सारी कंफ्यूजन दूर हो गई होगी। अगर फिर भी नहीं हुई होगी तो नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हो, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रॉपर पूरा एक्सप्लेन करके बता दूंगा। फिलहाल के लिए सिर्फ इतना था, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।